तो दोस्तों आज मैं घर में बनाने वाला हूँ सेम बाज़ार जैसा Namak Pare. तो आप देख सकते हैं मैंने लोई ले लिया, अब इसको बेलना शुरू कर देते हैं। तो देख सकते हैं आप, मैंने इसको बेल के इतना फैला लिया है। अब इस पर हम कट मार लेंगे। तो देख सकते हैं आपको इस तरीके से कट मारना है और बाकी आपकी चॉइस है, आप जिस हिसाब से करना चाहेंगे। और इसको छोटे छोटे पीसेस में दूसरी साइड से भी कट कर लेंगे। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ मैंने इसमें क्या क्या डाला है। मैंने मैदे को गूंदने से पहले जब मैदा लिया था तो उसमें तेल डाल दिया और तेल और मैदे को पाँच मिनट तक मिक्स कर लिया। कम से कम दो तीन चम्मच तेल डाला, उसको बढ़िया से मिक्स कर लिया मैदे के साथ। और उसके बाद मैंने नमक और अजवाइन डाल के इसको मैदे को गूंद लिया। और गूंदने के बाद इसको बढ़िया सा हमने थोड़ा पाँच मिनट दस मिनट तक रहने देना है। और उसके बाद बिल्कुल बढ़िया सा हमने उसको बेल लेना है। तो अभी मेरी यहाँ पर कढ़ाई गर्म हो चुकी है। तो जो हमने पीसेस कट करे थे Namak Pare के लिए, तो मैंने डाल दिए हैं। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से बन रहे हैं और कितना बढ़िया भी लग रहा है। और मैं बिल्कुल इनको क्रिस्पी बनाऊंगा और आप लास्ट में देख सकते हैं वीडियो के। और इनको जो पकाना है ना, हमें केवल गोल्डन गोल्डन ब्राउन तक रहने देना है। और मतलब हमें ज़्यादा पकाना भी नहीं है कि जिससे एकदम काला रंग आ जाएगा इनका। तो आप देख सकते हैं बस हमें normal golden golden yellow colour तक ही रखना है ज़्यादा, क्योंकि अगर हम ज़्यादा पकाएंगे तो बिल्कुल बेकार हो जाएगा, एकदम काला सा रंग आएगा। आप देख सकते हैं इस तरीके से। तो अब हम इनको ज़्यादा नहीं पकाएंगे, अब निकाल लेता हूँ मैं इनको। तो दोस्तों अब हमारे Namak Pare बन के रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने शानदार लग रहे हैं। और अब मैं आपको सही में क्या बताऊं, इनका क्रंच भी मैं आपको सुना देता हूं। आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये देखिए क्या क्रंच है, आप इसका देखिए, ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें।